Hello friends, this is Imran from Hayat Digital. Welcome to the new video of YouTube monetization course. Friends, last के वीडियो में हमने इन स्ट्रीम ऐड के बारे में सीखा, ठीक है। उसमें हमने कई सारे टारगेटिंग मेथड देखे कीवर्ड के थ्रू, फिर हमने देखा टॉपिक के थ्रू, फिर हमने प्लेसमेंट के थ्रू भी देखा, ठीक है, और ऑडियंसेस के बेसिस पे भी देखा हमने क्या, इसमें हमने देखा था क्या, एफिनिटी, कस्टम एफिनिटी, राइट। हमने इतने सारे टारगेटिंग मेथड देखा था, टारगेटिंग ऑप्शंस देखा थे इन स्ट्रीम एड्स के लिए, राइट। आज हम सीखेंगे video discovery ad. Video discovery ad क्या होता है? सपोज करो आपने कोई एक वीडियो सेलेक्ट कर लिया, ये आपने वीडियो देखना शुरू कर दिया, राइट। अब ये वीडियो चल रहा है यहाँ पे आपके फीड के अंदर और नीचे रिकमेंडेशन में आपका वीडियो आ जाएगा, ठीक है। तो ये भी क्या होता है, वीडियो डिस्कवरी एड, ठीक है। और इन स्ट्रीम एड क्या होता है, जो वीडियो चल रहा है वो यहाँ पे आएगा वीडियो के अंदर, ठीक है। ये रनिंग वीडियोस के अंदर आते हैं। कौन से आते हैं रनिंग वीडियोस के अंदर? इन स्ट्रीम वाले, राइट। और वीडियो डिस्कवरी एड कहाँ आता है? एक यहाँ जो आपने कोई चीज़ सर्च की हो उस जगह ऐड आ रहा हो, या आप कोई वीडियो देख रहे हो और नीचे रिकमेंडेशन में कोई वीडियो आपको सजेस्ट हो रही है, वो आ-, आपके वीडियो डिस्कवरी ऐड होती है। तो चलिए वीडियो डिस्कवरी ऐड बनाते हैं। सबसे पहले आएंगे कैंपेन में, न्यू कैंपेन, अगेन आपको पता है create a campaign without a goals guidance, यहाँ सेलेक्ट करना है। Then video and this custom video campaign पे आके आपको कंटिन्यू करना है। आपको यहाँ पे नाम दे देना है वीडियो डिस्कवरी, राइट, एड्स। फिर यहाँ पे आपको मैक्सिमम सीपीवी ही रहने देना है। ऐसा क्यों कह रहा हूँ, पहले दोनों में डिफरेंस समझ लीजिए। जब आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर बढ़ाना चाहते हो तब आप क्या चलाते हो, इन स्ट्रीम ऐड चलाते हो। लेकिन जब आप अपने वीडियोस पे व्यूज़ पाना चाहते हो तो आपको मैक्सिमम सीपीवी सेलेक्ट करना चाहिए। क्या है maximum CPV? Cost per views, है ना। आप जब व्यूज़ पाने के लिए ऐड चलाओगे तो आपको व्यूज़ के अकॉर्डिंग ही अपनी स्ट्रैटेजी अपनानी होगी, राइट। अब इसमें नीचे आपको पता ही है आप कितना डेली खर्च करना चाहते हो। सपोज़ करो आप सौ रुपये खर्च करना चाहते हो या तीन सौ रुपये खर्च करना चाहते हो, ठीक है। अब यहाँ आ जाते हैं, ये देखिए मैक्सिमम सीपीवी वाले में ऑप्शंस आते हैं ये तीनों। यूट्यूब सर्च रिजल्ट, मतलब किसी ने कोई कीवर्ड के थ्रू कुछ सर्च किया और आपका वीडियो उस कीवर्ड से रिलेटेड था तो वो आपके वीडियो को शो करेगा, राइट। तो ये डिस्कवरी ऐड होता है। लेकिन फ्रेंड्स मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग यूट्यूब सर्च रिजल्ट में अगर आप आना चाहते हो तो उसके लिए आप एक सेपरेट ऐड बनाओ, राइट। अभी मैं वीडियो पार्टनर्स भी आपको अनचेक कर दे रहा हूँ और यूट्यूब सर्च रिजल्ट भी अनचेक कर दे रहा हूँ। आप चाहो तो सेलेक्ट भी कर सकते हो, लेकिन मैं रिकमेंड करूँगा कि आप इस यूट्यूब सर्च रिजल्ट में आने के लिए अलग से एक ऐड चलाना, राइट। उसके अलावा लोकेशन सब कुछ वैसे ही रहने देना है, इन्वेंट्री टाइप वैसे ही रहने देना है, ठीक है। एडिशनल सेटिंग्स में देख लेते हैं। डिवाइसेस आपकी मर्जी, कौन से डिवाइस पे आप नहीं दिखाना चाहते हो या सब पे दिखाना चाहते हो। फ्रीक्वेंसी ये सब कुछ वैसे ही रहने देना है। यहाँ पे आपको ऐड ग्रुप नेम यहाँ डाल देना, राइट। तो ये डाल दे रहा हूँ मैं डिस्कवरी, ठीक है।
डिस्कवरी कुकिंग, क्योंकि मैंने एक फिटनेस का भी बना रखा है। डेमोग्राफिक अगर आप चेंज करना चाहो तो आपकी मर्जी। और बिल्कुल ये सब कुछ अब वैसा ही है जैसे इन स्ट्रीम में किया था। आप ऑडियंसेस सेलेक्ट करना चाहते हो आपकी मर्जी। यहाँ आएंगे, आप चाहो तो कस्टम एफिनिटी ले सकते हो, ऑडियंसेस में आप एफिनिटी सेलेक्ट कर सकते हो। कुकिंग एंथुजियास्टिक्स मैंने सेलेक्ट किया था, ये कर लिया, ठीक है। कीवर्ड अभी रहने देते हैं, कॉपी करके बना लेंगे, ठीक है। अब समझो मैक्सिमम सीपीबी बिड क्या है। मैंने इसके लिए आपको दो स्ट्रेटजी बताई थी। क्या क्या बताया था मैंने, एक बार ये और डिस्कस कर देता हूँ। कौन कौन से दो स्ट्रेटजी बताए थे मैंने। पहला क्या था, लो टू हाई, राइट। इसमें क्या होता है, आप थर्टी पैसे से शुरू करते हो और कैंपेन रन करते हो एक दिन के लिए, वन डे के लिए आपने कैंपेन को रन किया, ठीक है। फिर आप देखोगे व्यूज़ आए कि नहीं आए। अगर नहीं आए तो आपको नेक्स्ट डे क्या करना है, थर्टी फाइव पैसे कर देना है। फिर एक दिन के लिए आप कैंपेन रन करो, फिर आप देखो अगर व्यूज़ आते हैं या नहीं आते हैं, फिर आप इसको फोर्टी पैसे करो। ऐसे आपको ग्रेजुअली इंक्रीज़ करना है। एक ये तरीका है। और दूसरा क्या बताया था मैंने, हाई टू लो। इसमें आपने डे वन से क्या किया, नाइन्टी पैसे से शुरू किया और कैंपेन रन करके देखा। आपने देखा व्यूज़ आ रहे हैं, हाँ आ रहे हैं, तो आपने क्या किया, फिर एट्टी पैसे कर दिए या एट्टी फाइव कर दिया, आपकी मर्जी। सपोज करो मैं एट्टी पैसे कर दिया, फिर देखूंगा व्यूज़ आ रहे हैं या नहीं, ठीक है, व्यूज़ आ रहे हैं तो और कम करेंगे सेवेंटी पैसे, ठीक है। इस तरह से आप अपने बजट को सेट कर सकते हो। तो यहाँ मैं थर्टी पैसे से शुरू कर रहा हूँ, ठीक है। फिर वही आपको वीडियो सेलेक्ट करना है। इसके लिए आप क्या करोगे, अपने वीडियो का लिंक कॉपी एड्रेस, लिंक एड्रेस, ठीक है। यहाँ पे आएंगे, इसे पेस्ट करेंगे, ठीक है। अब हमें क्या चलाना है, वीडियो डिस्कवरी ऐड, ये चला दिया। आपको थंबनेल सेलेक्ट करना होगा, आपने कर लिया, ठीक है। हेडलाइन आप डाल दो, watch this to learn cooking rice, ठीक है, या फिर पुलाव कर दो, सपोज करो आप ये बना रहे हो, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में डाल दो watch this now, right. Description two में डाल दो वॉच टिल द एंड, ठीक है। यहाँ पे आप डाल दो क्या, डिस्कवरी ऐड, ठीक है। और ये देखो, ये जो वाला जो आता है ना, यहाँ पे आपने कोई वीडियो सेलेक्ट कर लिया, आप कोई वीडियो देख रहे हो तो इस जगह पे आपका ऐड आ जाएगा, राइट। इसे बोलते हैं वीडियो डिस्कवरी ऐड। ऐसे आप यहाँ कुछ देख रहे हो ऊपर और नीचे आपका एक ऐड आ गया, ठीक है। इसे बोलते हैं वीडियो डिस्कवरी ऐड। और यहाँ से क्रिएट कर देना है, simple. Continue to come, continue to campaign. अब आ जाओ, ये आ गया, राइट। अभी आपने क्या किया है, ऑडियंसेस के ऊपर किया है, तो आप कैसे चेक करोगे, ये देखो ऑडियंसेस है ना, कीवर्ड क्या है इसके, कीवर्ड एक भी नहीं है। प्लेसमेंट देख लीजिए, प्लेसमेंट एक भी नहीं है, ऐड प्लेसमेंट। फिर आप आ जाइए टॉपिक्स, टॉपिक्स भी नहीं है ऐड। अब आपको क्या करना है, फिर से, अब आपको फिर से वैसे ही कॉपी करके, ये देखिए वीडियो डिस्कवरी ऐड आ गया ना। अब आपको क्या करना है, वैसे ही जैसे जैसे लास्ट टाइम ने आपने किया था, ऑडियंसेस के अकॉर्डिंग करना है तो ऑडियंसेस के अकॉर्डिंग आप सेलेक्ट कर लो, कीवर्ड के अकॉर्डिंग करना है तो पहले ऑडियंसेस डिलीट करो फिर कीवर्ड सेलेक्ट करो, ठीक है। सपोज करो मुझे ये वाला ऐड करना है, इसमें डिस्कवरी कुकिंग है, इसके ऑडियंसेस पे आएंगे, ऑडियंसेस को सेलेक्ट करेंगे, ऑडियंसेस को रिमूव करेंगे और कीवर्ड को ऐड करेंगे या टॉपिक, टॉपिक को ऐड करेंगे, ऐड टॉपिक्स, यहाँ से food and drink, cooking and recipe, ठीक है, और सेव कर देना है। अब आप देख लो ये आपका कीवर्ड ज़ीरो है, ऑडियंसेस ज़ीरो हैं, प्लेसमेंट्स ज़ीरो हैं, ठीक है। अब आपको कॉपी करना है, पेस्ट करना है और जिससे कॉपी किया है उसको डिलीट करना है, उसको रिमूव करना है और जो जिस टॉपिक के ऊपर बनाना चाहते हो या जिस प्लेसमेंट को आप देना चाहते हो या जिस ऑडियंस के थ्रू आप टारगेट करना चाहते हो वो आपको सेलेक्ट करना है, right. That's all from today's video. मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you and have a nice day.